नमस्कार दोस्तों जैमा भद्रकाली जै महाकाल हमारी यूट्यूब चैनल प्राचिन मंतर हस्या में आप सभी का बहुत बहुत स्वाकत है तो दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ शादी तोडने का उपाए जी हाँ दोस्तों अगर आपका प्रेमी आपको प्यार में दोखा दे कर किसी और स्त्री या किसी और लड़की के साथ विवाह कर रहा है तो आप उसकी शादी को कैसे तोड सकते हो तो दोस्तों आज मैं इसी विशे के उपर आज आपको ऐसा टोटका बताने जा रहा हूँ यह है शमशानी और अगोरी क्रिया के दुवारा किया जाने वाला टोटका है अगर आप इसकी संपूर्ण विदी जानकर कर लेंगे तो आप अपने प्रेमी की या जो भी आपको धोका देकर किसी और स्तरी से या आपकी प्रेमी का आपको धोका देकर किसी और लड़के से शादी कर रही है तो आप बड़े आसान तरीके से बड़े सरल तरीके से और मात्र तीन मंत्रों का जाप करके ही इस शादी को तुड़वा सकते हूं तो दोस्तों इस टोटके की संपून जानकारी प्रापत करने के लिए हमारी वीडियो के अंतर तक अवश्य बने रहिएगा अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले नीचे दिये लाल बटन की उपर क्लिक करें और अभी हमारे चैनल को सस्क्राइब करें तो आईए दोस्तों आपको बताता हूँ कि इस टोटके का इस्तिमाल आपने किस तरीके से करना है तो सबसे पहले तो दोस्तों आपने क्या करना होगा कि दो गुर्दों की आपको आवश्यक्ता पड़ेगी जी हाँ दोस्तों यह शमशानी वह अगोरी के लिया है तो बिना गुर्दे के यह कारे नहीं होगा आपको दो गुर्दों की आवशक्ता पड़ीगी वह आप प्रापत कीजेगा उसके बाद दोस्तों आपने दो लहसुन की कलिया लेनी है उसके बाद जिन दो लोगों की आप शादी तुड़वाना चाहते हो उन दोनों का आपने काले पैंसे वहाँ पर लसन के उपर आपने नाम लिख देना है इस परकार से यहाँ पर लड़के का नाम और जिस लड़की से उसकी शादी हो रही है वहाँ दूसरे लहसुन के उपर आपने उसका नाम लिख देना है आगर आपका प्रेमी है या आपकी प्रेमी का है तो आपने उसका फोटो ले लेना है इस परकार से जैसे कि हमने यह कालपनिक फोटो लिया हुआ है आपने ऐसा ही एक अपने प्रेमिया प्रेमिका की फोटो ले लेनी है और लेने के बाद दोस्तों आपने क्या करना हुआ कि इस गुर्दे को इस परकार से आपने उठाना है और एक लहसुन को आपने यहां पर र और इस प्रकार से दूसरे गुर्दे को उठाकर इन दोनों के बीच में यानके बीच में आपने वह लहसुन रखना है यानके उस व्यक्ति का नाम लिखा होना चाहिए इसके उपर जो आपका प्रेमी है या प्रेमी का है तो उसका नाम लिखने के बाद इस प्रकार से इस लह तोखा दे रहा हूँ आपने उस व्यक्ति की फोटो के ऊपर यह तीनों की तीनों सामग्रियां इस परकार से ही रख देनी है और रखने के बाद दोस्तों आपने क्या करना होगा गि आपने एक मंत्र का उच्चारण करना है जी हां दोस्तों जो मंत्र है वह बहुत ही सरल है मा आपने इसका जाप करना है और जाप करते ही इन दोनों का विवाह मात्र 24 गंटे के अंदर ही अगर ना रद्ध हो जाए तो आप हमें कहिएगा बहुत ही पावर्फुल टोटका है दोस्तों अगर इसका इस्तिमाल करेंगे तो अपना प्रेमी हो चाहे प्रेमी का हो आप उसकी शादी मात्र 24 गंटे के अंदर ही तुड़वा सकते हैं तो दोस्तों जो मंत्र है वह मां आपको बोलकर बता रहा हूं ओम दह दह लह स्वाहा ओम दह दह लह स्वाहा तो इस परकार से आपने इस मंत्र का टोटल एक हज़ार एक्क्यावन बार जाप करना है और करने के बाद अपने क्या करना होगा कि इस लहसुन और इन गुर्दो और अपने प्रेमी की फोटो के साथ ही आपने इन सारी की सारी सामग्री को एक काले धागे में या काले कपड़े में लपेट कर काले धागे से उसको उपर से बांद देना है और इसके बाद आपने अपने आखे इस कारे के जो आपने मनो कामना रखी है कि मैं अपनी इस मनो कामना के कारण इस टोटके को कर रहा हूँ तो यह मेरा टोटका सफल हो इतना करने के बाद आपने इस पोर्टली को लेके जाना है और सीधा आपने शमशान घाट के अंदर किसी भी पेड की जड़ो में और ही पावरफुल टोटका जिसका इस्तिमाल करके आप अपनी प्रेमी या प्रेमी का एकी शादी बड़ी आसानी से तुड़वा सकते हैं तो दोस्तों अन्य किसी भी सहायता वह है जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए नंबरों से आप हमें संपरक कर सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक और शेर करना बिलकुल मत भूलिएगा धन्यवाद दोस्तों जैमा भद्रकाली जै महाकाल